नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next9political byte। देखिए, अखिलेश यादव जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में लगातार yogi adityanath पर हमलावर नजर आते हैं, लेकिन yogi adityanath का लक्ष्य जो है वो कुछ और ही यहाँ पर नजर आ रहा है। जी हाँ, देखिए 2024 में लोकसभा के चुनाव है पूरे भारत में और उसको लेकर के लगातार सरगर्मियां तेज है। तमाम पार्टियां इस पर जो है अपना अपना साथ देते हुए एक दूसरे को विपक्षी एकता थोड़ी मोड़ी नजर आ रही है और कुछ विपक्षी एकता जो है ताश के पत्ते के तरह बिखर गई है। तो विपक्ष अगर मोटा-मोटी बात कहें तो विपक्ष अपना चेहरा नहीं डिसाइड कर रहा है कि प्रधानमंत्री के चेहरे के रूप में किसको उतारा जाए। तो वहीं यही समस्या कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के सामने भी खड़ी हो गई है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी जो है उसके सामने बड़ी मुसीबत अभी अमित शाह और yogi adityanath को लेकर के हो गई है। इंडिया टुडे ने एक पोल किया था, मूड ऑफ द नेशन और सी वोटर्स का जो है, अ, राय जानी थी उन्होंने, जिसमें सबसे ज्यादा मत जो है अगले प्रधानमंत्री के दावेदारी के लिए जो है अमित शाह को मिले थे और उसी में दूसरा जो स्थान है वो yogi adityanath ने प्राप्त किया था। यानी अमित शाह को जानने वाले, अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाने के लिए, अ, जो है आगे करने के लिए लोग ज्यादा उत्सुक हैं अगर yogi adityanath के मुकाबले में देखा जाए तो। लेकिन yogi adityanath अभी प्रधानमंत्री बनने को लेकर के कुछ खास बयान देते हुए, कुछ कहते हुए नजर नहीं आ रहे हैं कि प्रधानमंत्री वो बनेंगे, लेकिन जनता कहीं ना कहीं 26 से 27% जनता जो है ये उम्मीद लगाई हुई है yogi adityanath जी से कि वो प्रदेश की गद्दी के बाद अब देश की गद्दी संभालना चाहेंगे। इस पर आपकी राय क्या है, कमेंट करके अवश्य बताइए। क्या yogi adityanath को, अ, अब प्रधानमंत्री की दावेदारी पेश करनी चाहिए या नहीं, कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next9political byte।